Hello friends, welcome to all EDUCATE ACADEMY. मैं हूं अविनाश कुमार। आज हम लोग बात करने वाले हैं बिहार एसएससी इंटर स्तरीय एग्जाम के ऊपर, आप सिलेबस के ऊपर आपका रणनीति क्या होना चाहिए, Strategy क्या होनी चाहिए, इसके ऊपर आप सभी के बहुत सारे कमेंट थे जिससे पूछे जा रहे थे ऑफिशियल सिलेबस क्या है। तो हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं बिहार एसएससी ऑफिशियल सिलेबस क्या चीज़ है, उसमें क्या चीज़ दिए गए हैं, क्या चीज़ आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सिलेबस क्या है, ये चीज़ हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। सिलेबस जानने से पहले कुछ चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए रणनीति बनाते समय। फर्स्ट, आपका स्ट्रॉन्गर पॉइंट क्या है, आपका स्ट्रेंथ क्या है, ये चीज़ जानना चाहिए। आप आपका स्ट्रॉन्गर पॉइंट आपको पता होगा तो जिससे आपका प्रिपरेशन करने में, आपका रणनीति बनाने में बहुत मदद मिलेंगे। रणनीति बनाते समय एक चीज़ और ख्याल रखेंगे, किसी चीज़ को बार-बार पढ़ें, जितना प्रैक्टिस हो सके प्रैक्टिस और बार-बार पढ़ते हैं। आपको यहाँ पर प्री एग्जाम के लिए कंपटीशन बहुत टफ है, उसमें बहुत मदद मिलेगा आपका। गुने पाँच जितना वैकेंसी है उससे पाँच गुना रिजल्ट आएंगे। लगभग दस हज़ार या ग्यारह हज़ार कुछ थे तो उसके पाँच गुना आपको रिजल्ट दिए जाएंगे। तो आपको बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर। तो आपको मेहनत बहुत अच्छे से करना है, जिससे आपको प्री एग्ज़ाम, उसके बाद मेंस होगा, इसका मेंस में भी आप प्री एग्ज़ाम में प्रिपरेशन करते हैं, मेंस का भी आपका प्रिपरेशन हो जाए। यहाँ पर एक चीज़ और आपको ध्यान रखना होगा, बार बार एग्ज़ाम डेट बढ़ाए जा रहे हैं, तो बार बार ऐसा नहीं किया जा सकता, कुछ टाइम ऐसा ही किया जा सकता है। पर जैसे बार बार एग्ज़ाम डेट बढ़ाए जा रहे हैं, कोई एक डेट तो फाइनल हो जाएंगे। अभी जो डेट है आठ दिसंबर, नौ दिसंबर, दस दिसंबर शायद है, ये डेट में आपका प्रिपरेशन अच्छे से रखना होगा, जिससे एग्ज़ाम जैसे ही आए, आप जब भी ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट जो जारी हो, जो ऑफिशियल नोटिस है, ऑफिशियल वेबसाइट पे एग्ज़ाम डेट, एडमिट कार्ड जारी होंगे, उसके बाद आपको मदद मिल सके एग्ज़ाम में। तो यहाँ पर कंपटीशन बहुत टफ है, तो इस वजह से आपको प्रिपरेशन अच्छे से करना। ऑफिशियल पैटर्न ये एग्ज़ाम पैटर्न है। तो एग्ज़ाम पैटर्न में आपको समान अध्ययन से पचास प्रश्न पूछे जाएंगे और इसका नंबर जो रहेगा पर क्वेश्चन के चार मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर जो समान विज्ञान और गणित का भी पचास प्रश्न होंगे, इसका भी चार पर क्वेश्चन को आपको दिया जाएगा अंक, पचास क्वेश्चन का। यहाँ पर मानसिक क्षमता यानी रीजनिंग से पचास प्रश्न रहेंगे, ठीक है। आपको ये गलत, प्रत्येक गलत पर एक अंक काटे जाएंगे। तो आपको यहाँ पर कोशिश करना नेगेटिव बहुत कम बनाए रणनीति में। अपना जो एग्ज़ाम रणनीति है वहाँ पे एग्ज़ाम में सारे लोग घबरा जाते हैं, मैक्सिमम लोग एग्ज़ाम हॉल जाते ही घबरा जाते हैं। पर आप एग्ज़ाम हॉल में कोशिश करें कि नॉर्मल रहें। ऐसा समझे कि आप जैसे किसी मॉक टेस्ट देते हैं कहीं ऑनलाइन बैठकर या अपने घर पर या कहीं किसी इंस्टीट्यूट में मॉक टेस्ट आप जो देते हैं, जैसे आप नॉर्मल रहते हैं उसी तरह से आप नॉर्मल होकर ये समझे कि मैं मॉक टेस्ट दे रहा हूँ, बस वहाँ पर आपको कोशिश करना नेगेटिव कम बनाना, जो आपको बहुत जो रिजल्ट में है फाइनल रिजल्ट, आपको प्री रिजल्ट में आपको बहुत मौका मिलेगा, वहाँ पर रिजल्ट में बहुत अच्छे चांसेस रहेंगे। आपका जो पेपर आएगा दोनों लैंग्वेज में होंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होंगे। यदि हिंदी इंग्लिश का प्रश्न में यदि कुछ अंतर दिखते हैं तो जो इंग्लिश का प्रश्न होगा, अंग्रेजी में प्रश्न होंगे, वो मान्य होगा, ठीक है। अब आते हैं प्रारंभिक परीक्षा के ऊपर। तो समान अध्ययन में आपको जो प्रश्न आ रहे हैं खंडे, इसमें दो सेक्शन होंगे, समसामयिक और भारत के उसके पड़ोसी देश, भारत और उसके पड़ोसी देश के बारे में आपको जानकारी रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो समसामयिक वैज्ञानिक प्रगति, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, भारतीय भाषाएं, पुस्तक, लिपि, राजधानी, मुद्रा, खेल खिलाड़ी और महत्वपूर्ण घटना होगा। इस पे आपको कंप्लीट 2018 आपको करना है। इसके लिए अरिहंत का आपको जो पब्लिकेशन के मिल जाता है सबसे बेस्ट रहेगा अरिहंत, क्योंकि उसमें ज़्यादा आपको पढ़ना नहीं रहेगा, जो आपका सिलेबस में है सिलेबस से काफ़ी नहीं रहेगा। और साथ में जो न्यू एडिशन के आपका स्पीडी का समसामयिक मुद्दे पर, अब मुद्दा पर जो आता है, पतला सा होते हैं, लगभग 50 पेज के होते हैं, वो आप ले लेते हैं स्पीडी का। उसमें मुद्रा, लिपि, आ, जितने भी हैं आपको, जितने भी राष्ट्राध्यक्ष हैं लेटेस्ट, सारे अपडेटेड रह-, रहते हैं, वो आपको बहुत मदद मिलेगा, तो वो चीज़ आप ले लें, ठीक है। सेकंड ऑप्शन में भारत और पड़ोसी देश, यहाँ पड़ोसी देश के इतिहास भी आपको जानना होगा, इससे आपको बेसिक लेवल के प्रश्न आएंगे, ज़्यादा डीप पे नहीं जाना, बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको कलेक्ट करनी है। जैसे पाकिस्तान के बारे में सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको कलेक्ट करना है, वो कलेक्ट आपको गूगल की मदद से मिल जाएंगे। आप उनका इतिहास तो पढ़ने नहीं जा सकते हैं, पर बेसिक इन्फॉर्मेशन जो आपको गूगल, जो आप विकीपीडिया या इनसे मदद मिलने के बाद आप ले सकते हैं। आपको पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, म्यांमार, भूटान, बांग्लादेश और श्रीलंका, जितने पड़ोसी देश का आपको जानकारी लेना होगा, आपको इससे बहुत मदद मिलेगा और एग्ज़ाम में जो है पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बहुत हेल्पफुल रहेंगे। अब आते हैं भारत के इतिहास। इसके लिए आपको लूसेंट या क्राउन पब्लिकेशन जो भी आपके पास बुक है वो सफिशिएंट रहेगा, इससे ज़्यादा नहीं आएंगे। पर अब लूसेंट जो है मार्केट, जो लूसेंट का बुक है, इससे ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिल पा रहे हैं। यदि आपने इससे पहले डीप पे नहीं पढ़ा है, जैसे आप डायरेक्ट पहली बार एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है लूसेंट के अलावा, पर आप पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप जानते होंगे आप पहले से मैक्सिमम चीज़ आपने पढ़ रखा होगा, पर लूसेंट आप रिवीजन में ले सकते हैं।
अब लुसेंट का जो वर्चस्व है, जो पहले एग्ज़ाम में होते थे, कंपटीशन कम होते थे, लुसेंट लोग पढ़ के जाते थे, आसानी से बहुत बेहतर एग्ज़ाम देकर आ जाते थे। पर अब यहाँ पर वैसा नहीं है, एग्ज़ाम सिर्फ आप लुसेंट को रिवीजन करने के लिए लुसेंट आप मोटे बुक पढ़ लिया, उसके बाद लुसेंट आपको बहुत हेल्पफुल है, तो आप लुसेंट भी देख सकते हैं। संस्कृति, आप जो बुक लुसेंट या किसी बुक से आपको मदद ले लें संस्कृति के ऊपर। भूगोल, ज्योग्राफी लुसेंट सिर्फ सेक्शन पढ़ें और कुछ पॉइंट के ऊपर जैसे रेलवे ट्रांसपोर्ट, सागर माला, जो जितने भी चीज़ चीज़ें हैं, आप सारे चीज़ यूट्यूब पर जो वीडियो उपलब्ध रहता है। बेसिक इन्फॉर्मेशन आप किसी चीज़ को ज्योग्राफी में आपको डीप में नहीं है, बेसिक इन्फॉर्मेशन सिर्फ दिया हुआ है, बेसिक चीज़ें हर चीज़ के बारे में दिया हुआ है, तो आपको वहाँ पर आपको यूट्यूब की मदद से आप बहुत अच्छे से ज्योग्राफी क्लियर कर सकते हैं। और साथ में आप लुसेंट को पढ़ें और साथ में यूट्यूब, ये दो चीज़ों से आप क्लियर करें। आर्थिक परिदृश्य, इकोनॉमिक्स से प्रश्न आएंगे, इकोनॉमिक्स आपको लुसेंट में जो रहेगा वो सफिशिएंट रहेगा, आपको इसके अलावा कुछ ज़्यादा नहीं देखना, लुसेंट से बाहर आपको नहीं जाना है। स्वतंत्रता आंदोलन, ये भी आप अठारह सौ सत्तावन के बाद के जितने भी आंदोलन हुए और उससे पहले भी जितने आंदोलन हुए उसको आपको कंप्लीट देखना है कि कब कौन सा आंदोलन हुआ, उसके प्रमुख नेता कौन थे, ये चीज़ आपको कवर कर लें और बहुत बेहतर रहेगा आपके लिए। भारतीय कृषि आपको ज्योग्राफी में मिल जाएंगे। प्राकृतिक संसाधन ज्योग्राफी आप बुक पढ़ते हैं, जैसे भारत की ज्योग्राफी पढ़ते हैं, इसके लिए जो आपको बेहतर बुक है, जो लुसेंट है, उसमें आपको नहीं मिलेगा ये सारी चीज़ें। तो इसके लिए आपको जो आपको देखना चाहिए जो सबसे बेहतर है, एनसीईआरटी का सार, एनसीईआरटी का बुक आता या एनसीईआरटी के बेस्ट बुक आते हैं, वो आपको महेश बर्नवाल का भी बुक आता है जो कॉस्मोस पब्लिकेशन के होते हैं, वो आप ले ले सकते हैं। जो भारतीय सिर्फ एनसीईआरटी बेस्ड होता है, लगभग 180 या 220 के आसपास मिलेंगे, तो वो आपके लिए बहुत बेहतर रह सकता है, ठीक है। तो उसमें आपको भारत के बारे में सारे बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे। और जो आपको देखना है लुसेंट में आपको बेसिक ब्रह्मांड ये सब उसमें नहीं मिलेगा आपको, जो एनसीईआरटी उसमें पढ़ेंगे सिर्फ उसमें भारत के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेंगे, ठीक है। भारत का संविधान, ये आपको लुसेंट काफ़ी है। देश की राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज, सामुदायिक विकास, पंचवर्षीय योजना, राष्ट्रीय आंदोलन और बिहार का योगदान, ये सारे चीज़ आपको यहाँ पर देखना। बिहार से रिलेटेड जो बुक आपको देखना हो जो सबसे बेहतर होगा, लुसेंट पब्लिकेशन का प-, पतला से बुक आते हैं, लगभग उसमें 300 पेज है, पर उसमें जो सिलेबस में दिए गए राष्ट्रीय आंदोलन का योगदान, तो बिहार से सिर्फ राष्ट्रीय आंदोलन के योगदान के ऊपर आप प्रश्न देख लें और उससे रिलेटेड सिर्फ पढ़ें और ज़्यादा कुछ नहीं देखना नहीं है यहाँ पर। पंचवर्षीय योजना, सारी चीज़ों को आपको देखना होगा। अब आते हैं समान विज्ञान और गणित। तो समान विज्ञान से यहाँ पर भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान और भूगोल, तो इन्वायरमेंट से रिलेटेड जितने भी प्रश्न होंगे यहाँ पर। अब हम लोग कुछ दिन से एग्जाम में देख रहे हैं जो लुसेंट स्पीडी वहाँ पर ज़्यादा वर्क नहीं कर पा रहे हैं, तो इसके लिए सबसे आपके लिए बेहतर जो ऑप्शन है, अभी आपके पास समय है तो नाइन्थ क्लास का और साथ में टेंथ क्लास का एनसीईआरटी आप देख लेते हैं। एनसीईआरटी का बुक आपके पास उपलब्ध है तो ठीक है, नहीं उपलब्ध है इसका पीडीएफ जो हम लोग का चैनल का जो नाम है आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे उस चैनल में वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, या किसी भी गूगल पर सर्च करें या प्ले स्टोर में जाकर एनसीईआरटी बुक करके आप सर्च करेंगे वहाँ पर एक ऐप आता है, वो बुक में आपको भी मिल जाएंगे एनसीईआरटी रिलेटेड बुक। ऐप के मदद से पढ़ते हैं जो आपको बहुत आसान रहेगा। गणित, गणित जो है आपका स्कोरिंग पॉइंट है, यहाँ पर आपको बहुत प्रैक्टिस करना है, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही स्कोर आपका बेहतर होगा। संख्या पद्धति, नंबर सिस्टम, पूर्ण संख्या, दशमलव और भिन्न, और आपको संख्याओं के बीच परस्पर संबंध, मूलभूत अंक, गणितीय संख्या, परसेंटेज, अनुपात, एवरेज, एसआई, लाभ एंड हानि, लॉस एंड प्रॉफिट सेक्शन से सिर्फ सिलेबस में बस इतना ही है आपको, इससे ज़्यादा डीप में सिलेबस में नहीं जाना। बेसिक सा है, आप अर्थमेटिक सेक्शन का आप कोई सा बुक आपके पास उपलब्ध है, जो भी बुक आपके पास उपलब्ध है उस बुक को ये सेक्शन का सिर्फ जितना प्रैक्टिस हो सके उतना आप प्रैक्टिस करते हैं, बहुत बेहतर है। रीजनिंग, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ये आपको सॉलिड 50 में 45 के अंक दे सकते हैं, ठीक है। तो इस पर आपको बहुत अच्छे से मेहनत करना। आपके पास जो रीजनिंग का बुक उपलब्ध है, जो आपके सिलेबस है, यहाँ पर सिलेबस में आप एक बार देख लें और सिलेबस के अकॉर्डिंग आप पढ़ें। सदृश, समानता एवं भिन्नता, स्थान कल्पना, समस्या समाधान, विश्लेषण, दृश्य स्मृति, विभेद, अवलोकन, संबंध, अवधारणा, अंकगणितीय तर्कशक्ति, अंकगणितीय संख्या श्रृंखला, कूट लेखन और कूट व्याख्या से आपको प्रश्न आएंगे, ठीक है। और इसके लिए कोई भी आपके पास रीजनिंग का बुक उपलब्ध है, किसी भी पब्लिकेशन को उपलब्ध हो या किसी कोचिंग संस्था के आपके पास जो भी नोट्स उपलब्ध हो, जो भी उपलब्ध हो, आपको यहाँ पर बहुत प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि ये सेक्शन आपको स्कोर बहुत अच्छा दिलाएगा। तो दो सेक्शन आपके पास स्कोरिंग पॉइंट हो और नंबर वन सेक्शन आपको यहाँ पर सॉलिड एनसीईआरटी कंप्लीट कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत बेहतर स्कोर करने का मौका मिल सकता है, यानी यहाँ से आप आसानी से 80-90 अंक चुरा सकते हैं।
अस्सी से नब्बे अंक चुरा सकते हैं। और पचास में जो आपको समान अध्ययन सेक्शन है वहाँ से आप बहुत मुश्किल से आपका डीप, आप पहले से आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा है तो आप इस सेक्शन से अच्छे से स्कोर कर सकते हैं। पर नहीं पहले से अच्छा है तो मुश्किल से आप बीस पच्चीस जा पाएंगे। और पहले से भी अच्छा है तो मुश्किल से थर्टी फाइव, थर्टी, फोर्टी के आसपास हम लोग जा सकते हैं उस सेक्शन में। तो जो आपको मजबूत सेक्शन है साइंस, मासिक रीजनिंग और मैथ, इस पर आपको बहुत मेहनत करना है। तो बस ये आपका ऑफिशियल सिलेबस थे। अब इसके बाद आपका मेंस जब प्रारंभिक एग्जाम के बाद रिजल्ट आएंगे और रिजल्ट के बाद पाँच गुना यहाँ रिजल्ट दिया जाएगा सभी जितने वैकेंसीज हैं। और यहाँ वैकेंसीज जो है तो बारह हज़ार एक सौ चालीस है, इसके पाँच गुना रिजल्ट दिए जाएंगे, यानी अप्रॉक्स साठ हज़ार कुछ समथिंग आएंगे, ठीक है, साठ हज़ार छः सौ के आसपास आएंगे। तो आपको इतना रिजल्ट दिया जाएगा। आपके पास अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छा है, बस आपको यहाँ पर प्रिपरेशन बहुत बेहतर करना है। कंपटीशन बहुत टफ है, ये दिमाग में रखें। आपको एग्ज़ाम में एक चीज़ और रखें, एग्ज़ाम में जो घबरा जाते हैं लोग, बस नॉर्मल सोचे कि आप किसी एग्ज़ाम मॉक टेस्ट देने जा रहे हैं, बिना प्रेशर के, किसी तरह का प्रेशर एग्ज़ाम का ना ले और बहुत ईजी वे में एग्ज़ाम दे, आपका एग्ज़ाम बहुत बेहतर जाएगा। और फर्स्ट दिमाग में टारगेट रखें, नेगेटिव मार्किंग बहुत कम लेना है, ना के बराबर लेना है नेगेटिव मार्किंग। चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।